एग्रीकल्चर। आज तो मतलब समझाने से ज्यादा याद करना है, तो इस चैप्टर से देखो मोस्ट एक्सपेक्टेड तुम्हारे मैप हैं, मोस्ट एक्सपेक्टेड तुम्हारे एमसीक्यूज है, ठीक है। क्वेश्चन से ज्यादा इस चैप्टर में हमें फोकस करना है फैक्ट्स पर। ये चैप्टर सिर्फ फैक्ट्स पे भरा हुआ है, ठीक है। हम ज्यादातर चैप्टर समझते हैं, इसे भी समझेंगे, ऐसी बात नहीं है, लेकिन इसमें तुम्हें याद बहुत कुछ करना है। अगेन हम नोट्स बनाएँगे, जो जो नोट्स बना रहा है वो पहले ही रेडी रहे कि आज के जो नोट्स हैं वो फोर पेजेस से ज्यादा एक्सीड नहीं होने चाहिए। टैबुलर फॉर्म में सारे फैक्ट्स लिखेंगे। अगर हम खरीफ, रबी, जायद क्रॉप्स पढ़ रहे हैं तो डायरेक्ट आज टैबुलर फॉर्म में ही सबके नोट्स बनने चाहिए। चलो स्टार्ट करेंगे हम इस चैप्टर से। रिविजन पे ज्यादा फोकस करेंगे आज के चैप्टर पे, क्योंकि याद अगेन मैं तुम्हें बता दूँ, याद बहुत कुछ करना है इस चैप्टर में। तो कोशिश ये करेंगे कि दो दो टॉपिक्स कंप्लीट करें, तीन तीन टॉपिक्स कंप्लीट करेंगे। चलो good, all right. First different types of farmings पढ़ेंगे, जो चैप्टर का सबसे पहला पार्ट है। In different parts of India the following farming systems are practice. कौन से कौन से फार्मिंग सिस्टम्स हैं हमारे इंडिया में? प्रिमिटिव, और फिर नेक्स्ट इंटेंसिव, नेक्स्ट कौन सा है? कमर्शियल, ठीक है। पहले तो हम सिर्फ वर्ड से ही समझ लेंगे। प्रिमिटिव का मतलब ही क्या होता है? पुराने टाइप का, ओल्ड स्कूल, पहले के जमाने का, ठीक है। जब हमारे पास एंड्रॉइड फोन्स नहीं थे, इतना हाई स्पीड वाला इंटरनेट नहीं था, लैपटॉप कंप्यूटर्स का इजाद नहीं हुआ था, तो पुराने जमाने में जी रहे थे ना लोग, तो पुराने जमाना प्रिमिटिव पहले का, ठीक है। नेक्स्ट है इंटेंसिव। इंटेंसिव मतलब बहुत ज्यादा, लेकिन इंटेंसिव पूरा वर्ड है इंटेंसिव सबसिस्टेंस, ठीक है। लास्ट कौन सा है? कमर्शियल। कमर्शियल मतलब बाजार में बेचने वाला, सिर्फ आपके लिए नहीं, आप दूसरी जगह पर भी बेच के आओगे। जैसे कमर्शियलाइज्ड हो जाता है ना, रेस्टोरेंट होते हैं, कोई एक सिटी है, मान लो राजस्थान की जो सिटी है उदयपुर, वो इतनी प्यारी है, उधर इतने लेक्स हैं, तो उस वजह से क्या हो गया, उसके आसपास है ना देखते जाओगे तुम लोग कि लेक व्यू आजकल के लोगों को ना बहुत पसंद है कि हमें, हम जहाँ पर कैफे जा रहे हैं, कोई हम कोई रेस्टोरेंट जा रहे हैं, तो हम अच्छे व्यू दिखे, अच्छी अच्छी सीनरी दिखे, दिखता है ना। तो उस सीनरी के साथ साथ जनरली जो लेक्स वाला एरिया होता है, लेक्स के पास रेस्टोरेंट बनना शुरू हो गए, होटल बनना शुरू हो गए, कैफे बनना शुरू हो गए, तो वो चीज कमर्शियलाइज हो गई। कमर्शियलाइज क्यों? क्योंकि लोगों को लगा कि यार एक लेक के पास अपना कैफे बनाएँगे, एक लेक के पास अपना रेस्टोरेंट बनाएँगे तो ज्यादा चलेगा, ज्यादा लोग आएँगे, तो वो चीज कमर्शियल हो गई, ठीक है। तो वैसे एग्रीकल्चर भी कमर्शियल हो गया, ठीक है।
चलो, तो एक तो सबसे पहले तो ये समझना है कि तीन फॉर्म्स के तीन टाइप्स की फार्मिंग होती है। एक तो पुराने जमाने वाली प्रिमिटिव, एक जब बहुत ज्यादा लोग अपने ही घर के लिए, अपने ही खाना पूरा करने के लिए, अपनी ही नीड्स के लिए जो फार्मिंग करते हैं उसे, और एक जो अपनी नीड्स के साथ साथ मार्केट नीड्स को पूरी करने के लिए फार्मिंग करते हैं उसको बोलते हैं कमर्शियल फार्मिंग। अब डीपली एक एक करके समझेंगे, ठीक है। सबसे पहले आती है primitive subsistence farming. It is a slash and burn agriculture. Slash and burn बहुत बार पढ़ चुके हैं, 9th class में भी तुम लोग ने पढ़ा है। एक का टाइप का कल्टीवेशन होता है जिसे हम स्लैश एंड बर्न कल्टीवेशन कहते हैं। वो कौन सा कल्टीवेशन होता है? Shifting cultivation. क्या पता है कि नहीं है कि शिफ्टिंग कल्टीवेशन होता क्या है? क्या होता है शिफ्टिंग कल्टीवेशन? जल्दी से समझा रही हूँ। एक लैंड है बहुत बड़ा, उसका एक छोटा सा पार्ट के लैंड में बहुत ज्यादा पहले क्या किया जाता है, वहां के जो पेड़ है उनको कट कर दिया जाता है। पेड़ कटे, नीचे अभी भी मोटा मोटा तना बचा है ना पेड़ का, उसको क्या कर दिया जाता है? बर्न कर दिया जाता है। बर्न करने के बाद क्या होता है, उसके एशेस जो वहां पर होते हैं उसमें क्या बो करते हैं, क्या उगाया जाता है फिर उसमें? सीड्स, ठीक है। और वहां पे पहले थोड़े टाइम तक, पांच छह सालों तक कल्टीवेशन होता है। जब वो लैंड थोड़ा सा खराब होने लग जाता है, वीक होने लग जाता है, वहां की फर्टिलिटी कम हो जाती है, तो वो छोड़ के फार्मर्स और दूसरी जो पूरी फैमिली है वो दूसरे पैच ऑफ लैंड पे चली जाएगी। वहां पर ये सेम प्रोसेस रिपीट करेगी, वो खत्म हो जाएगा तब तक इस वाला जो पहले वाला लैंड है वो ठीक होने लग जाएगा, तो फैमिली वापस घूमकर उस वाले लैंड पर आ जाएगी। तो एक जगह से एक पैच ऑफ लैंड पे काम करने के बाद वो वापस जाती है दूसरे पैच ऑफ लैंड पे, फिर वो कभी-कभी लौट के उसी पैच ऑफ लैंड पे आ जाती है कुछ सालों बाद। Farmers clear a patch of land and produce cereals and other food crops, ठीक है। When the soil fertility, जब सॉइल फर्टिलिटी डिक्रीज हो जाती है, the farmers shift and clear a fresh patch of land for cultivation. इसका मतलब समझ आया? एक लैंड पे जब लोग वहां की फर्टिलिटी यूज कर चुके होते हैं, एग्रीकल्चर कल्टीवेशन जब कंप्लीट हो जाता है, तो वो दूसरे पैच ऑफ लैंड पे वो सेम प्रोसेस रिपीट करने चले जाते हैं। तो ये सबसे पुराने टाइप का मेथड है, इसलिए इसको प्रिमिटिव सबसिस्टेंस फार्मिंग कहते हैं। मिल गया प्रिमिटिव सबसिस्टेंस फार्मिंग का फर्स्ट पॉइंट। क्या लिखोगे नोट्स में? स्लैश एंड बर्न या फिर शिफ्टिंग कल्टीवेशन, ठीक है। ऑल राइट, सबसे पहला मिल गया शिफ्टिंग कल्टीवेशन। आगे बढ़ते हैं। It is known by different names in different parts of the country. It is also known as jhuming in northeastern states. ठीक है, land productivity is low in this type of agriculture. तो क्या मिला सेकंड पॉइंट?
Low land productivity. Low land productivity का मतलब क्या हुआ कि इस पे आप कुछ साल तो कल्टीवेशन कर लोगे, लेकिन फिर वो लैंड खराब हो जाएगा तो आप दूसरी जगह जाओगे, वहां पर से जब वापस उस पुराने वाले लैंड पे लौट के आओगे तो वो आपको जैसा पहले उसने आपको एक अच्छे अमाउंट में कल्टीवेशन क्रॉप्स उगा के दिए थे वो क्रॉप्स वो उगा के नहीं देगा। इसको ऐसा समझो कि आप कहीं से बहुत थक के, बहुत हालत खराब हो गई है, पूरे दिन थक के आते हो और आपको लगता है कि आप कम से कम दस ग्लास पानी के पी जाओगे। ऐसा होता नहीं है। आप एक ग्लास पानी का पी लेते हो, दूसरा ग्लास पी लेते हो, तीसरे ग्लास में आपको वो सेटिस्फैक्शन नहीं मिलता है जो आपको पहले वाले ग्लास में मिला है, ठीक है। तो इस लैंड के साथ भी बच्चा यही होता है। इस लैंड पे आपने कल्टीवेशन कर लिया, जब वो लैंड खराब होने लग गई तो आप कहीं और चले गए, कुछ साल आपने उसको दे दिए कि ठीक है हम पांच छह साल बाद उस लैंड पे वापस आएंगे। तो जब आप वापस आते हो तो इतनी फर्टिलिटी आपको नहीं मिलती है, इतना प्रोडक्शन उधर नहीं मिलता है, तो इसलिए लैंड की प्रोडक्टिविटी हो जाती है कम। This type of farming depends on what? किस पे डिपेंड करती है primitive subsistence farming? Depends on monsoon या फिर रेनफॉल, ठीक है। बन गए नोट्स। अब तीनों के कीवर्ड्स लिख लिए हमने, क्या लिखे? प्रिमिटिव में शिफ्टिंग कल्टीवेशन आता है, प्रोडक्टिविटी कम है और डिपेंड करती है किस पे? रेनफॉल पर। हो गया। इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट आ गई कौन सी? Intensive subsistence farming. This type of farming is practiced in areas of high population pressure on land. इसको समझो, ठीक है। ये है हमारा लैंड, ये लैंड है हर्षित का, ठीक है। हर्षित इसका ओनर है इतने बड़े लैंड का, ठीक है हर्षित। अब हर्षित की बाद में शादी हो जाती है और हर्षित के हो जाते हैं दो बॉयज, ठीक है। तो हर्षित ने बोला कि ठीक है मैंने लैंड डिवाइड कर दिया, फिफ्टी परसेंट मेरे ए वाले बेटे को जाता है, फिफ्टी परसेंट मेरे बी वाले बेटे को जाता है। लैंड डिवाइड हो गया, लैंड कम हो गया। पहले हर्षित के पास इतना सारा लैंड था, अब उसके बच्चों के पास हो गए दो दो, मतलब आधा आधा हो गया, तो आधा बट गया। अब इस वाले ए की भी फैमिली बन गई और बी की भी फैमिली बन गई, तो ए के भी दो बच्चे हो गए, फिर लैंड बढ़ गया, बी के भी दो बच्चे हो गए, फिर लैंड बढ़ गया। तो धीरे धीरे पॉपुलेशन इंक्रीज हो रही है, फैमिली आगे बढ़ रही है, तो लैंड तो नहीं बढ़ेगा ना कि लैंड बोले चलो तुम्हारी फैमिली बढ़ रही है तो मैं भी बढ़ूंगा। लैंड तो आपके पास उतना ही था ना, तो लैंड पे प्रेशर अब ज्यादा हो गया कि नहीं हो गया? पहले इस पूरे लैंड पे सिर्फ हर्षित और हर्षित की फैमिली का हक था, अब हर्षित के दो बच्चे को भी आधा आधा लैंड मिल गया और उनकी भी आगे फैमिलीज आ गई तो और लैंड बढ़ गया। तो लैंड पर प्रेशर बढ़ गया कि नहीं बढ़ा ये बताओ। और लैंड का हाई प्रेशर होने की वजह से, पॉपुलेशन इतनी ज्यादा होने की वजह से सबके हाथ में कम कम हिस्से आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं, ये बताओ।
ये लाइन समझ आई कि नहीं आई? ठीक है, इसलिए it is called labour intensive farming. Labour intensive क्यों? क्योंकि अब सबके हाथ में एक एक फैमिली के पास कम कम लैंड हो गया है, तो उस पे अब उनको ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, क्योंकि पहले तो हर्षित एकदम मजे से पूरे इतने बड़े लैंड पे क्रॉप कल्टीवेशन कर रहा था, तो मिल रहा है आधे लैंड से खाना, आधे लैंड से नहीं भी आ रहा तो भी बहुत था। अब जब आपके पास इतना इतना सा पड़ गया है तो आप उसको बचा बचा के चलोगे, आप उस पर बहुत ज्यादा प्रेशर डालोगे, बहुत ध्यान दोगे कि यार इतना सा तो हमारे पास लैंड है, अगर उस पर भी हमने मेहनत नहीं करी, हमारी फसल उस पर भी नहीं होगी तो हम कहाँ से खाना लेके आएँगे। तो उस चक्कर के च-, उस, उसको रिजल्ट लाने के चक्कर में इतने तरीके के केमिकल प्रोडक्ट्स यूज किए जाते हैं उस लैंड पे, ताकि हायर प्रोडक्शन हो जाए। तो फर्स्ट पॉइंट क्या मिला आपको इंटेंसिव सब्सिस्टेंस का? High pressure on land, high pressure on land. Bracket में क्या डालोगे? पॉपुलेशन और एरो बना के इंक्रीज। पॉपुलेशन इंक्रीज होने की वजह से हाई प्रेशर हो गया ना। Second, labour intensive. Labour intensive का मतलब तुम लोग समझ ही गए हो क्या है मतलब, क्योंकि अब सबके हाथ में इतना इतना सा लैंड की हिस्सा बचा है, तो वो जितनी हो सकेंगे उतनी फसल उगाने की उस पर कोशिश करेंगे, तो वो जो चाहे जो फर्टिलाइजर यूज हो रहे हैं वो यूज करने की कोशिश करेंगे। जब वो फैमिलीज खत्म हो जाएँगे, अगर वो फैमिलीज उस लैंड की नहीं होगी तो वो लैंड पूरी गवर्नमेंट की हो जाती है। ऐसा तो नहीं होता ना जनरली। देखो आपके दादा के पास होगा एक बड़ा सा घर, ठीक है, दादा के हुए दो बेटे, तो घर बढ़ गया दो बेटों में, ठीक है, उन दोनों बेटों की फैमिलीज आई तो और घर बढ़ता चला गया, तो इतना बड़ा घर था वो बढ़ता चला गया कि नहीं गया? भाई घर थोड़ी ना आपके साथ बढ़ेगा या लैंड थोड़ी ना आपके साथ इंक्रीज होएगी कि चलो तुम्हारी फैमिली इंक्रीज हो रही है तो मैं भी इंक्रीज हो जाता हूँ। लैंड तो हमारे पास उतना ही है, उसमें फैमिली पॉपुलेशन इंक्रीज होते होते वक्त के साथ वक्त के साथ इंक्रीज होते होते उस पे प्रेशर आने लग गया। अब पहले एक लैंड पे चार लोगों की फसल उगती थी, अब एक लैंड पे दस लोगों की फसल उगानी है तो मुश्किल होगा कि नहीं होगा? तो इसलिए इंटेंसिव का मतलब होता है बहुत ज्यादा कोशिश करनी पड़ती है, क्योंकि लोगों के पास है जमीन इतनी सी और चाहिए उनको फसल उतनी इतनी सी लैंड से, तो अभी फसल क्या चाहिए, कुछ भी करेंगे, किसी भी हद तक जाएँगे, तो कैसे भी फर्टिलाइजर यूज करेंगे, कोई भी इरिगेशन मेथड है वो यूज करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। लास्ट आता है कमर्शियल फार्मिंग। ये तो सबसे हाई टाइप, कमर्शियल को सबसे पहले आप क्या लिखोगे, जो चीज हमें कैश दे, ठीक है, जो सबसे पहले हमें पैसा दे, तो उसमें कौन सी वाली फार्मिंग यूज होती है? This farming, this type of farming uses modern method such as high yielding variety of seeds. तो सबसे पहला पॉइंट क्या मिला? H Y V seeds, H Y V seeds. सबसे पहले तो अगर आपको मार्केट में बेचना है, ठीक है, अब आप अपने घर के लिए तो नहीं उगा रहे हो, आपको नीड्स पूरी करनी है आसपास के जितने शहरों के, वहाँ तक फसल को पहुंचाना है, तो आप जितना हो सके अच्छी क्वालिटी ऑफ सीड्स यूज करोगे, अच्छे से अच्छे फर्टिलाइजर यूज करोगे, ताकि जल्दी से जल्दी आपकी फसल उग जाए और टाइम पर उग जाए। केमिकल फर्टिलाइजर्स यूज होंगे, इंसेक्टिसाइड्स यूज होंगे, पेस्टिसाइड्स यूज होंगे ताकि जल्दी से अच्छी से अच्छी फसल आपके हाथ में आ जाए। और इसमें कौन सा वाला मेथड यूज किया जाता है? Plantation is a type of commercial farming in which a single crop is grown in a large area. Plantation क्या होता है? बड़ा सा लैंड है, ठीक है, टी, कॉफी, रबर, ऐसी सारी चीजें जो होती हैं उनको एक सीधी लाइन में उगाया जाता है। ये लो, ये टी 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 है, एक ही बड़े लैंड पे सिर्फ एक क्रॉप होगा, ठीक है। ये आपकी टी उग रही है, बस एक सिंगल पैटर्न में उगेगी, एक यूनिफॉर्म पैटर्न में उगेगी। जैसे स्कूल में सुबह सुबह जब असेंबली और प्रेयर का टाइम होता है, कैसे सीधी लाइन में सारे बच्चों को खड़ा कर देते हैं, हिलेंगे नहीं कोई बच्चे, और हिल के दिखा दो तो टीचर ऐसी बुरी डांट लगाएँगे आपको, है ना। तो यूनिफॉर्म मोशन में आप असेंबली के टाइम पे सीधे सीधे खड़े रहते हो, वही प्लांटेशन है। टी, कॉफी, ये सारी चीजें एक ही सीधी यूनिफॉर्म मेथड में उगेंगी, एक ही हाइट होगी, एक ही तरीके का क्रॉप होगा, एक ही लैंड पे एक ही क्रॉप उग रहा है, उसे कहते हैं प्लांटेशन। तो आपको क्या मिला? अपना सेकंड पॉइंट मिल गया। क्या मिला? प्लांटेशन मेथड, ठीक है, इधर यूज होता है plantation method. Plantation method exam time पे याद नहीं आए तो ब्रैकेट में लिखोगे सिंगल क्रॉप, ठीक है। Next, all the produce is used as raw material in industries. तो ये जितना भी टी है, कॉफी है, रबर है, गन्ना है, बनाना है, ये फिर जाता है, इसकी फसल जब हो जाती है, इन फसल के बाद इसको बड़े-बड़े ट्रक्स में, बड़ी-बड़ी गाड़ियों में, रेलवेज के थ्रू इंडस्ट्रीज में पहुंचाया जाता है। फिर टी से बनेगी आपकी चाय पत्ती, कॉफी के सीड्स बनेंगी, सब कुछ होएगा और वो फिर आपके घरों तक मिलेगा, मार्केट्स तक जाएगा और मार्केट से आएगा आपके घरों में। तो फिर इसका थर्ड पॉइंट क्या हो गया? प्रोडक्शन यूज्ड एज, प्रोडक्शन कैसे यूज हो रहा है? एज रॉ मटेरियल, ठीक है। और एग्जाम्पल भी लिख देना एक दो। फोर्थ में एग्जाम्पल क्या हो गए? टी, कॉफी, रबर, ठीक है। समझ आया ये पार्ट पूरा? आगे बढ़े, ओके। चलो नेक्स्ट, अब हम पढ़ने वाले हैं इंडिया में कितने तरीके के क्रॉपिंग पैटर्न्स होते हैं, ठीक है, राबी, खरीफ और जैद। अब मुझे पता है यहाँ पर देखो तुम्हें कंफ्यूजन होने वाला है, तुम खरीफ में राबी लिख के आओगे, राबी में खरीफ लिख के आओगे, ये सब कंफ्यूजन अभी चलने वाला है। लेकिन मैं कुछ नहीं कर सकती, मतलब मैं आपको याद करवा सकती हूँ, लेकिन कोशिश पूरी करनी है कि तुम इसमें कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है। चलो एक और इसका एक इजी तरीका बताती हूँ याद करने का, कोई भी एक याद कर लो। जैसे अगर तुमने खरीफ याद कर लिया तो खरीफ के जो बचा हुआ टाइम है वो जाएगा किसको? वो राबी को जाएगा। और राबी और खरीफ के बीच में जो थोड़ी सी जगह मिलती है उसमें आ जाता है जैद, ठीक है। तो जैद को तो अभी बिल्कुल साइड कर दो, एक याद रखो, कोई सा भी याद रखो, चाहो तो तुम राबी याद रख लो, तुम्हारी मर्जी, चाहो तो तुम खरीफ याद कर लो, ठीक है। मैं ऐसे ही चलती हूँ, मुझे तो इतने टाइम तक कंफ्यूजन रहता था तो मैं सिर्फ एक याद करती थी, मैं याद करती थी खरीफ को। एग्जाम में आता था तो खरीफ लिख लेती थी, रफ में पूरा खरीफ लिख लिया मैंने, अब जो भी राबी का कुछ कुछ पूछ रहे हैं तो मैं देख लेती थी खारिफ में जो आ रहा है वो तो नहीं होगा, तो खारिफ या राबी उनमें से एक चीज पूरी पूरी याद कर लो, दूसरा तो तुम्हें बचे हुए टाइम में ही उसको इंक्लूड करना है, ठीक है। एक साथ तो एक जगह पर दोनों नहीं आ सकते, कुछ कुछ क्रॉप्स आते हैं लेकिन मोस्टली क्या होता है, खारिफ का एक पर्टिकुलर टाइम होता है और राबी का एक पर्टिकुलर टाइम होता है, बीच में जो थोड़ा सा टाइम मिलता है उसमें जैद क्रॉप्स आते हैं, ठीक है। चलो ऑल राइट, सबसे पहले इसको इसी तरह से जैसे मैंने टेबल दी है उसी तरह से आपके नोट्स भी बनने चाहिए, ठीक है। चलो सबसे पहले हम पढ़ेंगे राबी को, ठीक है। राबी का सोइंग मतलब सबसे पहले इसमें सीड्स कब डाली जाती हैं उस खेत में, उस जगह पर कैसे सीड्स उगाओगे, कब उगाओगे, विंटर टाइम में, कब से कब तक, अक्टूबर से दिसंबर, ये याद रख लो, ठीक है। कि कोई भी राबी याद रख लो तुम लोग, तो राबी से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। सबसे पहले सीड्स कब उगा रहे हो इसके, तुम अक्टूबर और दिसंबर के बीच वाले टाइम में उगा रहे हो, ठीक है। ऑल राइट, नेक्स्ट क्या करोगे, फिर जब वो उग जाए, वो डाल दिए तुमने सीड्स को, बो दिया, अब उसको कुछ टाइम तो दोगे ना तुम लोग कि यार वो आप अपने घर पे कोई पौधा उगाते हो, ठीक है। अब वो पौधे को आज तुमने उगाया, अभी कोई चल रहा है जनवरी, तुमने आज उगा दिया, दस दिन बाद वो इतना बड़ा पौधा थोड़ी ना बन के आ जाएगा, टाइम दोगे ना तुम उसे छह महीने का, तो वहीं से छह महीने कैलकुलेट करके, सात महीने कैलकुलेट करके तुम उसको कब हार्वेस्ट कर लोगे, तुम उसको हार्वेस्ट कर लोगे अप्रैल से जून के बीच में, ठीक है। अब उसमें एग्जाम्पल्स कौन से कौन से आते हैं, wheat, barley, peas, gram and mustard. अब अगर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से याद कर रहे हो तो सारे याद नहीं करने, कोई भी तीन याद कर लेना। चलो तो राबी खारिफ को छोड़ दो, जायद को छोड़ दो, सबसे पहले हम राबी को देखेंगे। राबी कब उगाया आपने, सर्दियां आ गई हैं, ठीक है, सर्दियों के टाइम पे आपने इसकी सीड्स बो कर दिए, सीड्स डाल दिए, ठीक है। अब आप उसको थोड़ा सा टाइम तो दोगे, तो थोड़ा टाइम हो गया, छह सात महीने हो गए, आधा साल निकल गया, तो जाके उसको हार्वेस्ट कर लोगे। कब हार्वेस्ट कर लोगे, अप्रैल से जून के बीच में कर लोगे। अब वो कौन सी चीज है, वीट हो गया, बार्ले हो गया, पीस हो गया, ग्राम हो गया और मस्टर्ड हो गया, ठीक है। ऑल राइट, अब इसका जस्ट दूसरा बचा हुआ टाइम आ जाएगा खारिफ में। तो खारिफ को कब आप बो करोगे, जब इसको हार्वेस्ट करोगे। तो राबी के आपने जो पेड़ है, राबी से जो क्रॉप्स उग रहे हैं राबी वाले सीजन के, वो क्रॉप जब निकलेंगे तो जगह छोड़ के किसके लिए छोड़ गए, तो उन्होंने जगह छोड़ दी खारिफ के लिए। तो जैसे ही उन्होंने अपनी जगह खाली करी राबी क्रॉप्स ने, खारिफ ने आके फटाफट अपनी सीड्स को बो कर लिया अप्रैल और मई के बीच में, ठीक है। अब जैसे ही राबी का टाइम फिर से आ गया कि यार मुझे सीड्स उगाने हैं, भाई हटो, उसी टाइम पर खारिफ ने अपने हार्वेस्टिंग कर ली। समझ आया नहीं आया? तो एक याद करो, उसी को ऑपोजिट कर दोगे तुम किसमें, खारिफ में कर दोगे। राबी याद करोगे, राबी का जो सोइंग सीजन है वो उसका हार्वेस्ट सीजन बन जाएगा, और उसका जो हार्वेस्ट सीजन है वो उसका सोइंग सीजन बन जाएगा। हो गया ना, इंटरचेंज करना है तुम्हें बस।
ठीक है, चलो एग्जाम्पल, पैडी, मेज, ज्वार, बाजरा, अरहर, मूंग, ये सारी दालें भी हो गई, ठीक है, तुअर, मूंग, उड़द, कॉटन, जूट, मूंगफली, सोयाबीन, ग्राउंडनट और सोयाबीन, ठीक है। तो ये हो गए एग्जाम्पल्स। खारिफ और रबी बड़े बड़े क्रॉप्स हैं, मेजर सीजन है, लंबा टाइम लेते हैं। बीच में कहीं जगह मिल गई तो आ जाता है जैद क्रॉप्स। वो कौन से कौन से होते हैं? In between the Rabi and the Kharif season there is a short season during the summer month as known as Zaid season. Specially तुम्हें इसके एग्जाम्पल से समझ आ जाएगा। जो आपका तरबूज है, जो आपका वाटरमेलन है, आप पूरे साल उसे नहीं खाते हो, बहुत कम टाइम आपको मिलता है। खीरा, cucumber, vegetables and fodder crops. Fodder crops कौन से होते हैं? जो आप अपने कैटल को, जो एनिमल्स को भी हम प्रोवाइड करते हैं, जो क्रॉप्स जो उग रहे होते हैं उसको काट के उस टाइम की खेती हम एनिमल्स को भी देते हैं, उसको फॉडर क्रॉप्स कहते हैं, ठीक है। चलो तो क्विकली रिवाइज करेंगे। रबी का सोइंग सीजन कब है? अक्टूबर से दिसंबर का। तो अगर वो रबी का सोइंग सीजन है, वो किसका हार्वेस्ट सीजन बन जाएगा? वो खारिफ का बन जाएगा। तो अगर रबी का अक्टूबर से दिसंबर उसका सोइंग है, तो मतलब इस टाइम पे खारिफ को अपनी जगह छोड़नी पड़ेगी, ठीक है। फिर रबी को कब हार्वेस्ट कर लेंगे? छह महीने बाद, अप्रैल और जून में। उसी टाइम जब हार्वेस्ट कर रहे हैं तो फटाफट से खारिफ भाग के आ जाएगा और बोलेगा कि अब मुझे अपनी सीड्स उगानी है, ठीक है। तो बस ऐसे ही याद रखना है, नोट्स एग्जैक्टली इसी टेबल पे बनाने हैं और ऐसे ही दोनों को इंटरचेंज करना है। तो जब एग्जाम में लिखोगे, एक याद कर लिया तुमने, तुमने रबी याद कर लिया, तुमने रबी का सोइंग भी याद कर लिया, तुमने हार्वेस्ट भी याद कर लिया, अब तुम्हें खारिफ लिखना है तो फटाफट से उसका सोइंग को इधर डालो और इसके हार्वेस्ट को इधर डालो, बस फुल मार्क्स, ठीक है। अब एक एक क्रॉप्स के बारे में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। सबसे पहले हम पढ़ेंगे राइस के बारे में, उसके बाद हम पढ़ेंगे वीट के बारे में, कुछ थोड़े से क्रॉप्स पढ़ के फिर उसका रिविजन करेंगे, ठीक है। कूल। अब मैं रुकूँगी नहीं, पहले हम एक टॉपिक कंप्लीट करेंगे, उसके बाद मैं क्वेश्चंस लूँगी। राइस कौन से क्रॉप में आता है? खारिफ क्रॉप में आता है। खारिफ का टाइम कब है? अप्रैल में, ठीक है, उसका खारिफ क्रॉप है। इट रिक्वायर्स हाई टेम्परेचर। अब आप जब नोट्स बना रहे हो तो मैंने तो आपको एक एक करके लिखने के समझाए हैं, आप बनाओगे ऐसे, यहाँ आएगा राइस, यहाँ आएगा वीट, ठीक है, लिखते चले जाओ। अब मैं सब चीजें नहीं बताऊँगी कि एक एक नोट कैसे बनाना है, मैंने बता दिया टेबल में ही बनेगा, ऐसे नहीं लिखना जैसे मैंने लिखा हुआ है, ठीक है। सबसे पहले खारिफ मिल गया तो फर्स्ट पॉइंट मिल गया खारिफ। सेकंड पॉइंट क्या मिल गया? टेम्परेचर, तो लिखा टेम्प हाई, मतलब हाई टेम्परेचर चाहिए, ठीक है। हाई ह्यूमिडिटी, एनुअल रेनफॉल कितनी चाहिए? ज्यादा रेनफॉल चाहिए, कितनी? अबव लिख दिया, अबव हंड्रेड सेंटीमीटर मिल गया third point. India is the second largest producer of rice in world after China, MCQ question लिख दिया फोर्थ पॉइंट में।
सेकेंड लार्जेस्ट ये मिल गया। It is grown in the plains of north and north eastern India, coastal areas and the deltaic regions. Mostly आपको पूरे एरिया में, ऑलमोस्ट ऑल ओवर इंडिया में आपको राइस की कल्टीवेशन और राइस तो आपको मोस्टली हर जगह मिलेगा ही सही। मैप जब लिख रहे हो तो मैप मार्क करते रहा करो, ठीक है। अब एरियाज है तो कोई भी एरिया लिख दिया, तो इधर एग्जाम्पल में लिख दिया north and north eastern area, ठीक है, दो एरियाज लिख दिए। ये बन गए आपके राइस के नोट्स। सबसे पहले क्या बना, खरीफ क्रॉप है। सेकंड क्या बना, उसको ज्यादा टेम्परेचर चाहिए, ज्यादा टेम्परेचर के साथ उसको ज्यादा बारिश भी चाहिए, तो अबव हंड्रेड सेंटीमीटर उसको रेनफॉल भी चाहिए। सेकंड लार्जेस्ट है, north and north eastern region में मिल जाएगा। वीट क्या हो गया, उसका राबी क्रॉप। अभी राइस एंड वीट को ऐसे समझो कि राइस अगर खरीफ हो गया तो राइस एंड वीट हमारे इंडिया में खाने के सबसे इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट्स हैं। मतलब वीट और राइस के बिना तो शायद ही किसी का घर पे काम चलता है। तो अगर राइस एक खरीफ हो गया, एक याद रख लिया, तो वीट उसका ऑपोजिट हो गया, राबी हो गया। इट रिक्वायर्स, अब हर चीज उल्टा करते जाओ, requires a cool growing season, तो मिल गया आपको। फर्स्ट क्या हुआ, राबी। सेकेंड टेम्परेचर इसका क्या होना चाहिए, डाउन। भाई कूल सीजन मतलब कम टेम्परेचर चाहिए ना। Bright sunshine at the time of ripening, जब उसकी खेती हो रही है तो उसको अच्छी सनलाइट चाहिए। तो नेक्स्ट पॉइंट आपका क्या मिला, गुड सनलाइट, ठीक है, ये हो गया। नेक्स्ट क्या मिला, इट रिक्वायर्स, इसकी रेनफॉल हंड्रेड से लगभग बिल्कुल आधी है, फिफ्टी टू सेंटीमीटर रेनफॉल चाहिए। तो अगेन आपको क्या मिल गया आपका एग्जाम्पल, fifty to seventy five centimetre rainfall. लो ये भी नोट्स में लिख लिया, ये भी बन गया। नेक्स्ट पढ़ेंगे, नेक्स्ट क्या है हमारे पास, वीट का नेक्स्ट ही पार्ट कौन से एरियाज में आता है, तो गंगा सतलज वाला प्लेन, इंडिया के बिल्कुल सेंट्रल वाला रीजन, फिर नॉर्थ वेस्टर्न वाला region, black soil of Deccan वाला साउथ रीजन, और two main are the two main wheat growing zones in India. तो वीट भी आपका ऐसा क्रॉप है जो ऑल ओवर इंडिया में आपको हर जगह मोस्टली मिल जाएगा। Second most important cereal crop and main food crop in the north and north western part of India. तो ये वाला राइस से कंफ्यूजन नहीं करना, राइस वर्ल्ड की बात कर रहा है, वीट यहाँ पे इंडिया की बात कर रहा है, ठीक है। It is the second most important cereal crop and made food crop. भाई इसके बिना तो लाइफ ही नहीं है, वीट तो चाहिए ही चाहिए ना, है ना। तो नोट्स में हमारे बन गए राइस और बन गया हमारा वीट। राइस होता है खरीफ, वीट होता है रबी। राइस को चाहिए हाई टेम्परेचर, वीट को चाहिए लो टेम्परेचर। राइस को चाहिए ज्यादा रेनफॉल हंड्रेड सेंटीमीटर के ऊपर, वीट को चाहिए फिफ्टी से सेवेंटी सेंटीमीटर वाली रेनफॉल। बस ऑपोजिट वाले तीन पॉइंट्स तो तुमने वैसे ही लिख लिए, तीन मार्क्स तो तुम्हारे पक्के ही पक्के हैं। चलो millets, major crops in India. Major crops मतलब मिलेट्स क्या होता है, अनाज ही होता है, मोटा अनाज सुना होगा ना, सर्दियों में ज्वार बाजरा रागी की रोटी अगर खाते हो तो, अगर आपके एरिया में सर्दियां हैं तो। Are important millets grown in India.
These are known as coarse grains and have very high nutritional value. भाई गर्मी में तो ज्यादा नहीं खाया जाता है, लेकिन किसके घर में ऑब्वियसली ज्वार बाजरा की रोटी बनती है सर्दियों के टाइम पे स्पेशली। चलो ठीक है, तो इसकी हाई न्यूट्रिशनल वैल्यू होती है और ये होते हैं हेल्दी। अब इन तीनों के पार्ट्स पढ़ेंगे। गुड, चलो नेक्स्ट टॉपिक ज्वार। अब हम तीन तरीके के मिलेट्स, तीन तरीके के अनाज पढ़ेंगे। क्या क्या है? ज्वार, बाजरा और रागी। Jowar is the third most important crop with respect to the area and production. Wheat के बाद सबसे ज्यादा जो उगाया जाता है वो है ज्वार। बाजरा, बाजरा बाद में करेंगे, पहले ज्वार का। It is a rain fed crop mostly grown in the moist areas. तो इसको क्या चाहिए होती है? जहां पर बारिश ज्यादा है उस एरिया में ही उगता है। कौन से एरियाज में सबसे ज्यादा बारिश होती है? ऑटोमेटिकली सोचो महाराष्ट्र में, कर्नाटका में, आंध्र प्रदेश में और मध्य प्रदेश में। भाई अगर इसको ज्यादा बारिशें चाहिए तो ना तो ये राजस्थान की तरफ उगेगा, क्योंकि राजस्थान में तो बारिश है ही नहीं ना, है भी तो कितनी कम है, और इसको क्या चाहिए? ज्यादा बारिश चाहिए। तो ये हो गया ज्वार। नेक्स्ट कौन सा है? बाजरा। Grows well on sandy and shallow black soil. Deccan area के अराउंड भी आपको मिलता है। और शैलो ब्लैक सॉइल चाहिए तो ना तो इसको ज्यादा बारिश चाहिए, ना इसको डीप, अच्छी बहुत ही डीप सॉइल चाहिए। तो कहाँ पर हो गया आपका? मिल गया आपको राजस्थान वाला एरिया मिल गया, उत्तर प्रदेश मिल गया, गुजरात मिल गया, हरियाणा मिल गया, महाराष्ट्र में भी उगता है। ठीक है, तो सबके इतने सारे याद करने की जरूरत नहीं है, तीन तीन काफी है। ऑल राइट, रागी तो बिल्कुल ड्राई रीजन का क्रॉप है, रेड सॉइल पे, ब्लैक सॉइल पे, सैंडी, शैलो ब्लैक सॉइल, ठीक है, इन सब एरियाज में उगता है। तो कहां पर मिलेंगी वो सॉइल? कर्नाटका, तमिलनाडु, उत्तराखंड, झारखंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश। सबसे ज्यादा इसके एरियाज याद रखो पहाड़ी रीजन में जहां पे इतनी शैलो सॉइल है, और मोस्टली नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में जहां पर भी शैलो सॉइल मिलती है। तो नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में कहाँ आ गए? सिक्किम आ गया, झारखंड वाला ईस्टर्न रीजन आ गया और अरुणाचल प्रदेश आ गया। अगेन तीन तीन याद रखोगे काफी है, क्योंकि तुम कंफ्यूज हो जाओगे कि मैम इतने सारे कैसे याद रखें। तो ज्वार अगेन रिपीट कर रही हूँ, थर्ड इंपॉर्टेंट है। वीट के बाद आपका ज्वार ही आता है। ज्वार को चाहिए मॉइस्टी, बारिश चाहिए। अब बारिश सबसे ज्यादा आपको साउथ रीजन में मिलेंगी, सेंट्रल रीजन में मिलेंगी, तो ऑटोमेटिकली कनेक्ट करके क्या डालोगे? महाराष्ट्र डालोगे और तमिलनाडु, सॉरी आंध्र प्रदेश डालोगे, महाराष्ट्र डालोगे और कर्नाटका डालोगे, तीन याद रखोगे। फिर उससे कम किसको चाहिए? बाजरा को। बाजरा को इतनी बारिश नहीं चाहिए तो वो राजस्थान में भी, यूपी में भी, महाराष्ट्र में भी, गुजरात में भी, हरियाणा में भी उग पाएगा। और उसके बाद लास्ट आता है रागी, जिसको बिल्कुल ड्राई रीजन चाहिए। ड्राई रीजन कहाँ पर मिलेंगे आपको? हिमाचल प्रदेश में, सिक्किम में, झारखंड में। कौन सी सॉइल आपको चाहिए इसके लिए? Red, black and sandy loamy and shallow black soil. ठीक है, okay, alright. Next maize. Maize के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, तो मेज के टाइमिंग क्या है? मेज, अच्छा एक मिनट, इसके भी ऐसे नोट्स नहीं बनेंगे। मेज की बात चल रही है और पल्सेस की बात चल रही है, तो मेज और पल्सेस को ऐसे ही लिखना है।
मेज, पल्सेस, या फिर ऐसे भी लिख सकते हो आप। Second form of note making सिखाती हूँ जो मैं दूसरी यूज करती हूँ। ये तो मैंने आपको टैबुलर फॉर्म तो तुम्हें सबको पता है, ठीक है। एक और तरीका होता है नोट्स बनाने का जो आपके बहुत कम जगह में अच्छे से बन सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपने लिखा, जैसे मैं अभी वैसे ही लिख देती हूँ, चलो हमने लिखा क्या, मेज। मेज को क्या किया, सर्कल किया, सबको पता है ये, लेकिन बनाते कोई नहीं है, ठीक है। अब बनाओगे ऐसे, चलो फर्स्ट पॉइंट निकालेंगे, कौन सा क्रॉप है मेज, जल्दी जल्दी, खारिफ। तो सबसे पहले क्या लिखोगे, खारिफ। ये मिल गया आपको first point. Requires temperature between 21 degrees to 27, ना तो बहुत ठंडी ना तो बहुत गर्मी। तो लिखोगे क्या लिखोगे, 21 डिग्री से 27, ब्रैकेट में क्या लिखोगे, टेम्परेचर, ताकि बाद में पता चल जाए कि क्या बात कर रहे हो। 20 से 21 सेंटीमीटर रेनफॉल ही लिख दिया तो ठीक है। It is used as both food and fodder. Food and fodder का, फॉडर का मतलब क्या हो गया, फूड एंड फॉडर। फॉडर का मतलब फूड तो जो हम खा रहे हैं, और फॉडर का मतलब एनिमल्स को भी देते हैं, ठीक है। तो जब कॉर्न उगरे होते हैं तो ऐसा नहीं है कि उनको छील छील के आप जैसे खुद जब मक्का हमें जब हमें कॉर्न मिल जाएगा जैसे हम खा रहे हैं वैसे हम उनको खिला रहे हैं, नहीं, जब उसकी खेती हो रही होती है, फसल उग रही होती है, तो उसको काट काट के एनिमल्स को भी प्रोवाइड करवाया जाता है। Major maize producing states are, fourth point, first Karnataka, three लिखेंगे हम सिर्फ, कर्नाटका लिखा, एमपी लिखा एंड यूपी लिखा, ठीक है। उसके बाद आपकी मर्जी, आपकी इच्छा, आपको ज्यादा लिखना है तो आप ज्यादा, आ, स्टेट्स लिख सकते हो, ठीक है। तो देखो बने मेज के नोट्स बन गए कि नहीं बन गए। अब उसको पूरा पूरा सेंटेंसेस लिखने जाओगे तो कुछ भी याद नहीं रहेगा। ये लिखा मेज का, तो मेज के आपके चार पॉइंट्स निकल गए, आपको ऑटोमेटिकली एग्जाम जब पढ़ने जा रहे हो तो पता लग गया सबसे पहले खारिफ, फिर आपको टेम्परेचर पता लग गया कि इतने टेम्परेचर मेज को चाहिए, फिर आपको पता चल गया मेज फूड के लिए भी काम आता है, फॉडर के लिए भी काम आता है, फिर मेज कहाँ का उगता है आपको वो भी पता लग गया, ठीक है। ऐसे ही बनाओगे तुम लोग किसके, पल्सेस के भी। तो हमने लिखी क्या हेडिंग, पल्सेस, ठीक है। अब पल्सेस का क्या है, India is the largest producer and consumer of the pulses, मतलब पल्सेस यानी दाल। तो सबसे पहले क्या बन गया first point, largest producer. Cool, okay. Pulses are the major source of protein and in vegetarian diet. तो क्या देता है पल्सेस, प्रोटीन। पूरा पूरा लिखने की किसी को जरूरत नहीं है, ठीक है। अभी मैं रिवाइज करवाऊँगी तब क्वेश्चंस करेंगे। Major pulses grown in India are, सबको पता है, तुम इंडिया के हो, तुम्हें इतनी सारी दालें नहीं पता होंगी तो कैसे काम चलेगा, सबको पता है कि नहीं पता है? तो दालों के नाम तो तुम लिख ही सकते हो, कौन सी कौन सी है, अरहर की दाल।
और उड़द और मूंग और पीस और ग्राम यानी चना। किसी को कुछ दालों के बारे में नहीं पता तो कृपया करके मुझसे पूछ लें। वैसे तो मुझे लगता है कि आपको पता होगी कौन सी दालें हैं। चलो तो सबको पता है दालों के नाम तो कौन से कौन से हैं। ऑल राइट, लार्जेस्ट प्रोड्यूसर हो गया, मिल गया एक पॉइंट। प्रोटीन देता है, मिल गया दूसरा पॉइंट। कहाँ कहाँ? Mostly grown in rotation with other crops, ठीक है। तो जनरली क्या होता है, ये लैंड है, इस पे क्रॉप्स उग रहे हैं, ठीक है। क्रॉप्स उगने के हार्वेस्ट और बो के टाइम पे बीच बीच का जो समय बचता है या कुछ टाइम पीरियड जो आता है उसमें पल्सेस को जगह दे दी जाती है, ठीक है। तो ये रोटेशन में उगाई उग जाता है। कभी-कभी जो ऑलरेडी उस खेत पे दूसरे क्रॉप उग रहे हैं उनके साथ ही पल्सेस को उगाया जाता है। तो क्या आ गया? ग्रोन इन रोटेशन, मिल गया नेक्स्ट पॉइंट। लास्ट पॉइंट देखेंगे कौन से कौन से एरियाज हैं, एमपी, राजस्थान, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश एंड कर्नाटका। तो कोशिश एक ट्रिक बताती हूँ, जैसे मेज की और पल्सेस की जो कॉमन स्टेट्स हैं वो याद रखा करो, ठीक है। उससे क्या होगा, तुम्हें ज्यादा याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो देखो इधर, अ, मेज की क्या क्या है, कर्नाटका है, क्या पल्सेस में कर्नाटका मिला है हमें? मिल गया है तो कर्नाटका डाला। और क्या क्या कॉमन आ रही है स्टेट्स, एक कर्नाटका मिल गया। दूसरी मेज में क्या आ रही है, अ, मध्य प्रदेश। तो पल्सेस में मध्य प्रदेश आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है, ये लो एमपी लिख दिया। और क्या आ रही है मेज में, बिहार, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश। पल्सेस में आ रही हैं, उत्तर प्रदेश आ गया तो उत्तर प्रदेश लिख दो, ये लो। तो कॉमन कॉमन स्टेट्स तुम लिखा करो ताकि तुम्हें ये पता लग जाए कि यार कम से कम मेज और पल्सेस में तो एक ही स्टेट है, तो कोई भी तीन याद कर लो जो मेज में भी है और जो पल्सेस में भी है, ताकि तुम्हें ज्यादा याद करने की जरूरत नहीं पड़े। तुम मेज की अलग तीन याद कर रहे हो, तुम पल्सेस की अलग तीन याद कर रहे हो, तुम्हें कुछ याद नहीं होगा, मुझे ही नहीं होगा। नॉर्मल ह्यूमन टेंडेंसी है, इतने सारे क्रॉप्स हैं और इतने सारे क्रॉप्स के स्टेट्स हैं, उनको याद करना थोड़ा मुश्किल है। इसलिए अब सारे किस किस ने ऐसे ही नोट बनाया है, ऐसे ही बनने चाहिए, ठीक है। वेरी गुड, गुड जॉब। चलो आगे, शुगर केन। अब बनेगा शुगर केन का टॉपिक। शुगर केन को हम करेंगे सर्कल, फर्स्ट पॉइंट निकालेंगे क्या है, tropical as well as sub tropical. सबको पता है कि हमारा जो ग्लोब है, ओहो वाओ, ये ग्लोब का क्या है, इक्वेटर है। ग्लोब के ऊपर वाले एरिया को क्या बोलते हैं, कौन सा जोन होता है ये, टॉरिड बोल सकते हो या फिर ट्रॉपिक जोन है। ऊपर और नीचे सेम होगा, ठीक है। उसके ऊपर और ठंड होने लग जाती है तो कौन सा जोन आ जाता है उसके ऊपर, टेम्परेट। अब ऊपर ऊपर क्या बचा लास्ट में, पोलर है ना, ठीक है। अब क्यों बोलते हैं कि sugar cane tropic and sub tropical क्यों है? इंडिया कहाँ लोकेटेड है? यहाँ, अभी जगह यहाँ दिखा रही हूँ। इंडिया हमारा इक्वेटर के बिल्कुल पास में है, ठीक है। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर इंडिया से पास होती है कि नहीं होती है? बिल्कुल होती है। तो जो नीचे वाला रीजन, रीजन है वहाँ वो इक्वेटर के ज्यादा पास में है, तो वो हो जाता है गर्मी वाला एरिया, और ऊपर वाला एरिया ठंडे रीजन की तरफ चला गया इंडिया के नहीं गया, इक्वेटर से दूर गया कि नहीं हुआ, हो गया। इसलिए शुगर केन नीचे जो इक्वेटर के पास वाला जोन है वहाँ पे भी उगता है, और ऊपर ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर वाला जहाँ ठंडा कूल रीजन है वहाँ पर भी उगता है। इसलिए इसको बोला है ट्रॉपिकल में भी उगता है, सब ट्रॉपिकल में भी उगता है, ठीक है। It grows in low, second point इधर ही लिखा गया, it grows in hot and humid climate with a temperature of 21 to 27 degree B and annual rainfall between 75 to 100 centimeter. तो अब इसको हम क्लियर कर लेते हैं और फिर से हमारे नोट बनाएँगे। शुगर केन फर्स्ट कौन सा जोन? ट्रॉपिक एंड सब ट्रॉपिक, ठीक है, ये हो गया फर्स्ट पॉइंट। सेकंड क्या चाहिए? It grows hot, it grows well in hot and humid climate. Hot में सबसे ज्यादा उगता है तो और with the temperature of 21 to 27 degree Celsius. उसके अलावा रेनफॉल कितनी चाहिए? 75 से 100 सेंटीमीटर। रेनफॉल ब्रैकेट में लिख लेना, जिसको सेंटीमीटर से कंफ्यूजन हो जाए कि एग्जाम टाइम पे समझ नहीं आ रहा है ये सेंटीमीटर क्यों लिख दिया है हमने, ठीक है। It can be grown on variety of soils, तो ये पॉइंट को तुम नहीं भी लिखोगे तो चलेगा। Needs manual labour from sowing to harvesting, तो सिर्फ क्या लिखोगे? Manual labour. मैनुअल लेबर का मतलब क्या हुआ? मशीनों से इसका ओ, खेती नहीं हो सकती है, मशीनों से शुगर केन बेस्ट नहीं उग पाएगा जितना खुद इंसान को अपने हाथों से मेहनत करनी पड़ेगी। क्या चाहिए? मैनुअल लेबर चाहिए, खुद के हाथों से काम करोगे तो शुगर केन बेस्ट उग पाएगा। India is the second largest producer of sugar cane only after Brazil. MCQ पूछ सकते हैं कि इंडिया सेकेंड लार्जेस्ट तो है, लेकिन किसके बाद है? चाइना के बाद है या फिर दूसरी कंट्री के बाद है, तो याद रखना है ब्राजील के बाद इंडिया आता है, ठीक है। Sugar cane is the main source of sugar, गुड़ सबको पता है, गुड़ हमें कहाँ से ऑब्टेन होता है? शुगर केन से मिलता है, तो ये भी पता है। पॉइंट पे जब लिखोगे तो यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट क्या बनेगा? सेकेंड लार्जेस्ट आफ्टर ब्राजील, ये बना नेक्स्ट पॉइंट, ठीक है। The major sugar cane producing states are again UP, Karnataka, तो दो सेम मिल गए, एपी, ठीक है। तो पॉइंट यूपी, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका।
ठीक है, ऑल राइट। तो ऑक्टोपस के कितने, सच में ऑक्टोपस ही लग रहा है ये, है ना। तो क्या है, sugar cane tropical sub tropical region, hot temperature चाहिए, मतलब बहुत तेज सर्दी भी नहीं चाहिए, बहुत तेज गर्मी भी नहीं चाहिए, 21 से 27 डिग्री सेल्सियस। बारिश उसको चाहिए 75 से 100 सेंटीमीटर की। उसके बाद वो मैनुअल लेबर से ही बेस्ट उगेगा। शुगर केन हमें देता है गुड़ और शक्कर, शुगर देता है, ठीक है। Second largest after what, Brazil, और लास्ट में यूपी, एमपी और कर्नाटका, ठीक है। चलो नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे, oil seeds, different oil seeds. अब ऑयल सीड्स का मतलब क्या होता है, डिफरेंट तरीके की ऐसी सीड्स जो हमें ऑयल प्रोवाइड करती हैं। आपको पता होगा ना, सरसों का तेल हो गया, और किस किस के तेल होते हैं घर में, कितने नए नए अलग अलग तरीके के कैस्टर ऑयल और अलग अलग सरसों का तेल, कितने अलग अलग तरीके के तेल होते हैं। तो बस अभी वही बात कर रहे हैं हम। Different oil seeds are grown covering approximately 12% of the crop area. तो क्या हो गया ऑयल सीड्स, कितना एरिया कवर कर रहा है ऑयल सीड्स, लगभग 12% एरिया, 12% एरिया कवर्ड, ठीक है। ऑयल सीड्स इंडिया में 12% ऑफ एरिया कवर करता है। Main oil seeds are groundnut. Groundnut आपका फर्स्ट एग्जांपल हो गया, ये हो गया ग्राउंडनट, मैं पूरा नहीं लिख रही हूँ। ग्राउंडनट कौन सा क्रॉप है, इसमें लिखोगे खरीफ क्रॉप है। And accounts for half of the major oil seeds. तो मतलब अगर ये इतनी सारी ऑयल सीड्स हैं तो ये तो हो गई बाकी की, और ये हो गई अकेली ग्राउंडनट। ग्राउंडनट क्या बोलते हैं हिंदी में, मूंगफली, ठीक है, very good. For half of the Gujarat is the largest producer, इसी का पा-, पार्ट बनेगा गुजरात लार्जेस्ट प्रोड्यूसर एलपी, ठीक है। नेक्स्ट कौन सा है, नेक्स्ट मिल गया मस्टर्ड। मस्टर्ड क्या होता है, कौन सा मस्टर्ड को हिंदी में सरसों, सरसों के खेत में, ठीक है। नेक्स्ट आ गया, एक आ गया सेसमे, मतलब तिल। तिल भी सुना होगा ना, तिल का तेल, तो ये लिख दिया सेसमम या फिर तिल। कौन सा क्रॉप है सेसमम, खारिफ है, तो ये लिख दिया आपने खारिफ, ठीक है। नेक्स्ट आ गया South India and kharif in north and rabi in south. तो मतलब अब तुम सोच रहे हो कि एक तरीके से जो ये तिल का तेल है ये साल भर मिल रहा है हमें। कैसे साल भर मिल रहा है? नॉर्थ रीजन में तो ये आ जाता है खारिफ क्रॉप में, यानी कि खारिफ क्रॉप के टाइम पर, मतलब उस टाइम पर आ जाता है नॉर्थ रीजन में, और राबी हो जाता है ये साउथ इंडिया में। तो खारिफ राबी पूरे साल हमें तिल का तेल मिल रहा है। Castor seeds it is grown as both as rabi and kharif crop, तो ये भी एक तरीके से ये भी पूरे साल मिल रहा है। अगर क्वेश्चन आ गया what two types of oil seeds are grown all over the year, या फिर what two types of seeds are both rabi and kharif, तो आंसर होगा तिल एंड कैस्टर। ये जो छोटे छोटे क्वेश्चंस है ना, ये जब तुम याद कर रहे होते, यही क्वेश्चन तुम्हारे एग्जाम में बन के आ जाएँगे। Name any one oil seed जो राबी भी है खारिफ भी है, तो तुम्हें पता होना चाहिए ये दोनों उसके आंसर है। Linseed is a rabi crop. Linseed क्या होती है? उसका बीज, ठीक है। चलो ऑल राइट, उसके अलावा होता है कोकोनट, सोयाबीन, सनफ्लावर्स की सीड्स, कॉटन की सीड्स, ये सारी होती हैं ऑयल सीड्स। अलसी, यस, अलसी का बीज। Okay, next tea, of course सबसे important beverage. Tea is an important beverage crop introduced by British in India. Britishers India में लेके आए थे इंग्लिश टी के नाम से। बाद में तो ये इतनी ज्यादा इंडिया को, इस पूरे इंडिया को, पूरे भारत को इसकी इतनी आदत है कि कुछ लोगों की सुबह होती नहीं है बिना चाय के, ठीक है। The tea plant grows as well in tropical and subtropical. Sugar cane भी टी की तरह ट्रॉपिकल, सब ट्रॉपिकल हर जगह। Climate with deep and fertile well drained soil, rich in humus and organic matter. सबसे अच्छी टाइप की सॉइल चाहिए, अच्छा ऑर्गेनिक मैटर चाहिए, अच्छा लेवल ऑफ फर्टिलिटी चाहिए, तो जाके आपकी टी उगेगी। Tea bushes require warm and moist for frost free climate throughout the year. उसकी सॉइल बिल्कुल मॉइस्ट होनी चाहिए, एकदम हार्ड एंड ड्राई नहीं होनी चाहिए। लेबर इंटेंसिव का मतलब हम स्टार्टिंग में समझे हैं। लेबर इंटेंसिव मतलब पूरे टाइम इस एरिया पर प्रेशर रहेगा, पूरे टाइम लेबर जरूरी है, मशीनरी से काम नहीं चलेगा, लेबर को पूरे टाइम बहुत ज्यादा काम करना पड़ेगा। तभी तो आपने कभी-कभी फोटोज भी देखी होंगी, ब्रिटिशर्स के टाइम की भी फोटो होती है। इनफैक्ट जो टी प्लांटेशन की भी फोटोज में आपको बहुत सारी लेडीज दिखेंगी एक बड़ा सा पीछे अपने बैग टांगे हुए। आप जब भी टी की फोटोज गूगल पे सर्च करने जाओगे आपको वहां पे हमेशा लोग दिखेंगे ही दिखेंगे, क्योंकि टी एक ऐसा क्रॉप है जिसके लिए आपको लोगों की बहुत ज्यादा जरूरत पड़ेगी। आप दूसरे क्रॉप्स को गूगल करोगे आपको हमेशा इतने लोग नहीं दिखाई देंगे जितना आप टी कल्टीवेशन पे देखोगे, ठीक है। Major tea producing states are mostly eastern side, यानी Assam, hills of Darjeeling, Jalpaiguri districts, West Bengal, फिर साउथ में Tamil Nadu and Kerala. Yes ma'am, print culture में है ना, तो टी कल्टीवेशन में आपको हमेशा लोग दिखेंगे क्योंकि एक ही लेबर इंटेंसिव इंडस्ट्री है। येमेन कॉफी, इस येमेन एक टाइप ऑफ कॉफी है। कॉफी बहुत अलग-अलग तरीके की आती हैं, अलग-अलग कंट्रीज से, जहां जहां से आई हैं वहां से। लेकिन इंडिया में कौन सी कॉफी का फीचर, कौन सी ब्रीड हमें मिलती है? Yemen coffee is produce in India and this variety is in great demand all of the world. सबसे ज्यादा पसंद करने वाली। One mark question, which type of coffee is in great demand in the world, और जो हमारे इंडिया में हमें मिलती है। Its cultivation was introduced on Baba Budan Hills and is confined to Nilgiri in Karnataka, Kerala and Tamil Nadu. मैं नोट्स नहीं लिख रही हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि तुम नहीं लिख रहे होगे। टी का भी तुमने ऐसा ही लिखा होगा और कॉफी का भी ऐसा ही जाएगा, ठीक है। ऑल राइट, चले आगे बढ़े। नेक्स्ट, हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स। हॉर्टिकल्चर वो कौन से क्रॉप्स होते हैं? हॉर्टिकल्चर बेसिकली उन चीजों की प्रोडक्शन करना, उन टाइप ऑफ कल्टीवेशन करना, जैसे फ्रूट्स हो गए और वेजिटेबल्स डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के, इन सब की खेती को हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स कहते हैं। India is a producer of tropical as well as temperate fruits. अभी मैंने पूरे ग्लोब में बताया है कौन सा ट्रॉपिकल रीजन होता है, फिर कौन सा आपका टेम्परेट जोन ऊपर का ठंडा वाला रीजन आ जाता है, फिर आपका तो पोलर रीजन आ जाता है, वहाँ हमारा इंडिया नहीं है, ठीक है। Major crops produced are pea, cauliflower, cabbage, tomato, brinjal and potato, ठीक है। Some of the famous horticulture crops are mangoes of Maharashtra. जो महाराष्ट्रियन है उसको तो पता होगा कि उसके यहाँ की आम की डिमांड कितनी ज्यादा है, ठीक है। और मैं तो इसलिए पता चला क्योंकि मैं पहले तारक मेहता बहुत देखती थी, तो उसमें तो बहुत ज्यादा मुझे आम के बारे में पता चलता था, ठीक है। चलो, आंध्र प्रदेश में भी, तेलंगाना में भी, यूपी में भी, कोई भी तीन तुम लोग याद करोगे, ठीक है। ऑल राइट, एंड चेरापूंजी में भी। बनानाज ऑफ केरला बहुत फेमस है, क्यों फेमस है रिलेट करो, तुम्हें बनाना चिप्स तुमने खाए होंगे, मोस्टली वो साउथ से आते हैं, तो अगेन तुम्हें मिल गया इस ये एरिया, ठीक है। लीची एंड गुआवा आता है उत्तर प्रदेश एंड बिहार से। हॉर्टिकल्चर का मतलब होता है फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स की खेती, ठीक है, उसको। नेक्स्ट पाइनएप्पल्स ऑफ मेघालय। इसमें अब एक मैं बात बता दूं, जब मैप में पूछा जा सकता है हॉर्टिकल्चर का पाइनएप्पल का मेजर एरिया कौन सा है, मार्क करो, मेघालय में कौन सा फ्रूट है, मार्क करो, तो तुम्हें ये याद करना पड़ेगा। तो अब इसको कैसे याद करोगे, तुम डिफरेंट डिफरेंट तरीके से टेबल भी बना सकते हो, ठीक है। अब सबसे पहले तुम यहाँ पर लिख सकते थे मैंगोज, उसके एरियाज लिख लो, ठीक है, वन टू थ्री। फिर आप लिखो गुआवा एंड लीची तो साथ ही था, तो उसका एरिया लिखो वन टू थ्री। फिर बनाना कहाँ पर है, केरला में है, उसका लिखो। फिर क्या है, पाइनएप्पल। तो ये भी तुम्हारे हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स एक पेज में बन जाने चाहिए, ताकि अभी तो एकदम मैं ये नहीं उम्मीद कर सकती हूँ तुम्हें बच्चों तुमसे कि तुम्हें अभी याद हो जाए, जैसे मैंने बोल दिया वैसे तुम्हें याद हो जाएगा, नहीं, लेकिन तुम ऐसे टेबल के फॉर्म में लिखोगे तो अगर रोज भी तुम पढ़ोगे एक बार ही या पांच मिनट लेकर भी तुम उसको देख लोगे ना, तो ऐसा नहीं है कि तुमने याद नहीं हो सकता है, ठीक है। मुझे भी टाइम लगा होगा उस टाइम पर याद करने में, लेकिन रोज पढ़ोगे, रोज मैं भी पढ़ाऊंगी तो मुझे भी याद हो ही जाएंगे, तुम्हें भी हो जाएंगे, ठीक है। चलो नेक्स्ट, ग्रेप्स आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, महाराष्ट्र, तो तुमने यहाँ पर डाला ग्रेप्स और उसके रीजन्स को लिख दिया। एप्पल, पियर, एप्रिकॉट्स, वॉलनट्स, ये तो कुछ फ्रूट्स तो देखो ऐसे हैं जो तुम्हें ऑलरेडी पता है। तुम्हें पता है कि एप्पल्स बहुत बड़े बड़े रेड एप्पल्स, अच्छे अच्छे अखरोट तुम्हें मेजरली जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश के एरिया से मिलेंगे। बनाना तुम्हें केरला से मिलेगा, मैंगो तुम्हें महाराष्ट्र से मिलेगा। तो बहुत सारे फ्रूट्स तो ऐसे हैं जो तुम्हें ऑलरेडी आइडिया है, उसी को यूज करना है। अब हम पढ़ेंगे नॉन फूड क्रॉप्स। ये एक जैसी टेबल है या अलग अलग है? नहीं, अलग अलग है, ठीक है। चलो टू मिनट्स ब्रेक, किसी को कोई डाउट है तो मुझसे पूछ ले, कुछ प्रॉब्लम है तो पूछ ले, फिर हम आगे बढ़ेंगे हमारे नॉन फूड क्रॉप्स में जो चीजें हम नहीं खा सकते हैं उसमें, ठीक है। Any doubt till here, any confusion, कुछ डाउट है? वन प्रिंट कल्चर अगर तुम्हें पूरा वन शॉट भी चाहिए, अभी चाहिए, तो तुम उसको यूट्यूब पे जाके देख के आ सकते हो, ठीक है।
स्लाइड पहले करूं मैं, ये लो। हर्षित डोंट वरी, तुम्हें ये पीडीएफ मिलेगी तो पीडीएफ में तुम्हें ये ये मेथड्स तुम्हें दिख ही जाएंगे, तो तुम लोग जो मिस आउट हुआ है वो सारा नोट्स में डाल देना, ठीक है। ऑल राइट, तो परेशान होने की जरूरत नहीं है कि मैंने आगे बढ़ा दिया, नोट्स मैं पूरे नहीं लिख रही हूँ लेकिन तुम्हें पीपीटी मिल जाएगी, ठीक है। ये लो टी वाली स्लाइड, और इसलिए मैं दो मिनट दे रही हूँ कि जिसने नोट्स इनकम्प्लीट छोड़े हैं वो जल्दी से लिख लो और फिर हम आगे बढ़ेंगे हमारे नॉन फूड क्रॉप्स में। ट्वेल्व परसेंट सीड्स मतलब जितने भी क्रॉप्स उगते हैं इंडिया में उसमें से ट्वेल्व परसेंट, बारह प्रतिशत वही ले जाते हैं, ठीक है। चलो हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स का तो मैंने नोट्स ही नहीं बनाया है तो वो तो तुम्हें मिल जाएंगे, ऐसी बनानी है उसकी टेबल, ऊपर हेडिंग डालोगे हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स और ऐसे हेडिंग्स बनाओगे उसकी, एक पेज में हो जाना चाहिए, ठीक है। मिताली बोल रही है आज के लिए काफी है, बस थोड़ा सा पार्ट और बचा है इस चैप्टर का, ठीक है। फिर आज के लिए आधा तो देखो तुम्हें याद हो ही गया होगा, ऐसा नहीं है कि तुम्हें याद नहीं हुआ होगा, तुम्हें लगता है, लेकिन तुमने कम से कम तुम सबको फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट याद हो गया है। चलो आगे बढ़ेंगे अब, ठीक है। फिर एक बार और इन नोट्स को पढ़ोगे तो उसके बाद तुम्हें चैप्टर पक्का पक्का याद हो जाएगा, और फिर चैप्टर रीड कर लोगे एक बार तो फिर तो तुम्हें इसको अभी बिल्कुल साइड रख देना है फिर। और इन नोट्स को रोज पढ़ो, ठीक है। ये जो रोज जहां पे कंफ्यूजन है इसको पढ़ा करो रोज। चलो मिताली, कुछ टाइम की बात है, दो तीन महीने लग के मेहनत करनी है, सारी थकान को इधर उड़ा के फेंक दो। सोचो देखो सब कुछ माइंड गेम है, आपका माइंड हंड्रेड परसेंट कर सकता है लेकिन आपकी बॉडी से फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट करती है और सोचती है कि वो थक गई, लेकिन आपका माइंड से अगर आप प्रिपेयर रखो कि नहीं हम और कर सकते हैं, तो आपका माइंड को इतना स्ट्रॉन्ग बनाओ कि ऑटोमेटिकली तुम्हारी बॉडी थके ही नहीं, ठीक है। हमारा माइंड बहुत आगे जा सकता है लेकिन हम पहले ही थक जाते हैं, कोई नहीं थका है, ठीक है। चलो all right, rubber, it's an equatorial crop. Equatorial crop का मतलब क्या होता है, यानी गर्मी चाहिए उसको। It requires a moist and humid climate, ठीक है, that rainfall of more than 200 centimetre and temperature above 25, यानी कि फुल गर्मी लेवल चाहिए रबड़ को, ठीक है। फाइबर, फाइबर का मतलब क्या होता है, कपड़ा, जिससे हम कपड़े बनाते हैं। फाइबर इज समथिंग जिसमें कॉटन आता है, जूट आता है, हेम्प आता है, सिल्क आता है, are more are favour are four major fibre crops. Cotton, jute and hemp are grown in the soil.
बहुत सिंपल सी लाइन थी। इक्वेटर रीजन में ग्रो होने वाली, बिल्कुल सही, करेक्ट आंसर, यस। कॉटन कौन सा क्रॉप है? खारिफ क्रॉप है। क्या चाहिए? हाई टेम्परेचर चाहिए, टेम्परेचर लिख दिया हाई। लाइट रेनफॉल चाहिए, 210 फॉर फ्रॉस्ट फ्री डेज, यानी कि ऑफ कोर्स अगर इधर हाई टेम्परेचर बोल दिया है तो मतलब उसको सर्दी तो नहीं चाहिए, फ्रॉस्ट तो सर्दियों में होती है, तो फ्रॉस्ट तो उसको 210 डेज तक मिनिमम नहीं चाहिए, तो जाके वो उगेगा। और एकदम ब्राइट अच्छी सनशाइन चाहिए। All right, jute is known as the golden fibre, क्योंकि जूट से क्या बनते हैं, कितनी चीजें, जूट बैग्स बनते हैं। जूट क्या है, इसका नाम है गोल्डन फाइबर, एमसीक्यू पॉइंट। पहले बहुत सारे जूट के कपड़े की चीजें बनती थी, बोरियाँ बनती हैं जूट की, क्योंकि इतना भारी भारा भारी भारी जो सामान है वो जूट पकड़ सकता है, ठीक है। जूट के बैग्स होते हैं, इतने ड्यूरेबल होते हैं, लॉन्ग लास्टिंग होते हैं, ठीक है। It grows well on well drained fertile soils चाहिए, हाई टेम्परेचर चाहिए ताकि इसकी ग्रोथ अच्छे से हो सके, ठीक है। चलो ऑल राइट, रबड़ का आगे का पार्ट, इंडस्ट्रियल के लिए एक अच्छा रॉ मटेरियल है रबड़। अगेन एमसीक्यू क्वेश्चन, वैसे तो तुम नोट्स में लिखोगे ही सही, बट बीच बीच में इसे एमसीक्यू भी मार्क करते रहना। फाइबर क्या होता है? एक नेचुरल सिल्क। अच्छा, सिल्क कहाँ से मिलता है? जो सिल्क वॉर्म होता है, सिल्क वॉर्म का जो बाहर का शेल होता है, कोकून, कोकून होता है ना, उसके कोकून से निकाला जाता है सिल्क। और पहले ऐसे बोलते हैं ना कि उसको सिल्क वॉर्म को पहले क्या खिलाया जाता है, is fed on green leaves, उसको अच्छा खाना खिलाया जाता है ताकि वो अच्छा कुकून बनाए। अच्छा कुकून बनाएगा तो उसकी वीविंग के बाद हमें अच्छा सिल्क मिलेगा, ठीक है। Cotton grows well in black soil of the Deccan plateau. और जूट किस लिए काम आता है? मैट बनाना है, रस्सियाँ बनाना है, कारपेट बनाना है, और बैग्स, गनी बैग्स बनाना है, आर्टिफैक्ट्स बनाना है। तो हर जगह जूट ऐसी चीज है जो ड्यूरेबल है, लॉन्ग लास्टिंग है। रबड़ के एरियाज याद करेंगे, केरला, तमिलनाडु, कर्नाटका, कोई भी तीन याद कर सकते हो तुम लोग। रियरिंग ऑफ सिल्क वॉर्म्स को क्या बोलते हैं? सेरिकल्चर। वन मार्क डेफिनेशन या फिर एमसीक्यू। सेरिकल्चर क्या बोलते हैं? अ, जो भी कुकून है उसकी रियरिंग करेंगे, उससे जो सिल्क मिलेगा हमें, फाइबर मिलेगा, उसे सेरिकल्चर बोला जाता है। कॉटन कहाँ मिलता है? महाराष्ट्र, गुजरात, एमपी, कर्नाटका, कोई भी तीन से चार याद रखना। जूट कहाँ मिलता है? ईस्टर्न साइड में मिल रहा है। देखो जूट को एकदम एक जगह याद रखो, अगर वेस्ट बंगाल है तो सारे ईस्टर्न रीजन है, बिहार, आसाम, ओडिशा एंड मेघालय। तो ये मोस्टली आपको नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया में मिलेगा जूट, ठीक है। चलो, agriculture provides a livelihood for more than 60% of population. आज भी इंडिया के 60% से ज्यादा पॉपुलेशन किस पे डिपेंडेंट है? एग्रीकल्चर पे डिपेंडेंट है। So this sector needs some serious reforms. Reforms मतलब बदलाव, चेंजेस लाने जरूरी हैं। अगर अभी भी उस तरीके की फार्मिंग, एग्रीकल्चर ऐसी तरीके से यूज होती जाए कि शिफ्टिंग कल्टीवेशन चल रहा है तो चले जा रहा है, तो उससे लैंड की फर्टिलिटी खराब होती जाती है।
उसकी वजह से इंडिया में क्या इंट्रोड्यूस हुआ? Green revolution and white revolution. What is white revolution? इसको एक और नाम दिया जाता है, किसी को पता है दूसरा नाम? Were some of the reforms initiated by the people to improve agriculture. Green revolution है ये कि अच्छे से अच्छे H Y C, H Y V seeds का प्रोडक्शन हो, अच्छे फर्टिलाइजर्स बोले जिससे आपकी क्रॉप की प्रोडक्टिविटी, लैंड की प्रोडक्टिविटी इंक्रीज हो। लैंड की प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होगी तो क्रॉप्स ज्यादा उगेंगे, क्रॉप ज्यादा उगेंगे तो खेती ज्यादा अच्छी होगी और उससे लैंड के ऊपर ज्यादा प्रोडक्शन मिलेगा। ठीक है, yes, white revolution is also known as operation, क्या बोला जाता है, फ्लड। इंडिया को मिल्क में सेल्फ सफिशिएंट बनाने के लिए व्हाइट रेवोल्यूशन आया था। बस एक लाइन याद रखना, काम चल जाएगा। ठीक है, वेरी गुड। अब इनिशिएटिव्स क्या क्या लिए गवर्नमेंट ने, स्कीम्स क्या है गवर्नमेंट की? Kisan credit card, personal accident insurance scheme, ये सारी चीजें ऐसे निकाली गई कि भाई किसानों को भी थोड़ी सी पावर दी जाए। किसान पूरे दिन पूरे दिन पूरे इंडिया के लिए काम करता है, इतना क्रॉप कल्टीवेशन करता है, प्रोड्यूस करता है, तो उनको भी कुछ इंपॉर्टेंस दी जाए, उनके लिए भी इंश्योरेंस जैसी पॉलिसीज होनी चाहिए। Special weather bulletin and agriculture programs for farmers on the radio and television were introduced. क्योंकि फार्मर्स की इनकम बहुत ज्यादा नहीं होती, वो टेक्नोलॉजी को जानते नहीं है अच्छे से, हो सकता है फार्मर्स में इतनी एजुकेशन नहीं हो, उस वजह से रेडियो और टीवी पे पहले ही एक दो दिन पहले ही कि नेक्स्ट दिन बारिश होने के कितने वो हैं, आसार हैं नहीं है, बारिश होगी तो कितनी तेज आएगी, अगर नहीं आएगी तो आने वाले महीने में क्या वेदर कंडीशंस रहेंगी, ये सब सरकार ने बताना शुरू कर दिया, जिससे क्या होता है फार्मर्स प्रिपेयर हो जाते हैं कि अगर हमने अभी सीड्स लगा दिए हैं तो सही टाइम पे लगाए हैं कि नहीं, थोड़ा रुक के लगाएँ, अगर बारिश बहुत तेज आने वाली है तो बचाव कैसे करेंगे कि फ्लड ना आ जाए, और अगर बारिशें नहीं आने वाली है तो दूसरा क्या तरीका है जो हम अपना सकते हैं, तो इरिगेशन यूज करें, फर्टिलाइजर ज्यादा यूज करें। तो पहले ही गवर्नमेंट ने शुरू कर दिया ये सारी चीजें बताना। The government also announces minimum support price. ये भी बताती है सरकार कि अगर आपका जो क्रॉप है, जो कमर्शियल फार्मिंग का क्रॉप है और जो मार्केट में आपका कल्टीवेशन क्रॉप जाता है, अगर वो मार्केट में ना बिके तो हम आपको एक मिनिमम प्राइस भी देंगे ताकि आपका तो घर चल सके। Remunerative and procurement prices, remunerative मतलब कुछ अमाउंट ऑफ पैसा हम रेन्यूमरेट पैसा देना, पैसा देंगे और आपका प्रोक्योरमेंट कर लेंगे। प्रोक्योरमेंट का मतलब क्या होता है, अगर किसी ने उनकी खेती फसल नहीं खरीदी तो सरकार उसको थोड़ा सा ले लेगी और आने वाले टाइम में उसे आगे बेच देगी, आगे मार्केट में दे देगी, तो सरकार प्रोक्योरमेंट भी करेगी, मतलब कलेक्ट करना।
ठीक है, important crops to check the exploitation of farmers by speculators and middlemen. तो कभी-कभी क्या करते हैं, बहुत सारे बड़े-बड़े लैंडलॉर्ड, जमींदार और जो लोग होते हैं वो छोटे फार्मर्स का सामान ले जाते हैं, या तो फ्री प्राइस में या बिल्कुल पैसा ना देकर, या अगर क्रॉप्स ले जाते हैं और उनको उसका पैसा नहीं देते हैं या हड़प लेते हैं। तो इन सब चीजों से बचाने के लिए सरकार ने ये स्कीम खुद चालू करी कि हम तुम्हें थोड़ा सपोर्ट प्राइस देंगे, हम तुम्हारी फसल थोड़ी सी ले लेंगे। In about 2010-11, 52% of total workforce was employed by farm sector. India में लगभग 52% सिर्फ फार्म में है और इसका शेयर फिर भी जीडीपी में है कम। कि तीन सेक्टर्स हमने सेक्टर्स ऑफ इंडियन इकोनॉमी में पढ़ा था और देखा था कि एग्रीकल्चर सेक्टर में लोग ज्यादा होने के बाद भी एग्रीकल्चर सेक्टर की जीडीपी है कम। फिर आया Indian Council of Agriculture Research, 1 marks question, 1 MCQ. Agriculture universities हैं, वेटनरी सर्विसेज हैं, ताकि जो कैटल है, आपके छोटे एनिमल्स हैं, आपके जो खेत में रहते हैं, उनको फ्री सर्विसेज प्रोवाइड करना, उनकी ब्रीडिंग उनको करवाना, हॉर्टिकल्चर यानी कि फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स उगाना, उनका डेवलपमेंट किया गया, उनकी रिसर्च करी गई, वेदर फोरकास्ट बताने लग गए। धीरे धीरे ये सारी चीजें फार्मर्स के लिए इंट्रोड्यूस होने लग गई ताकि इंडियन एग्रीकल्चर इंप्रूव हो सके। ठीक है, तो ये था इसका बहुत इजी पार्ट है इस चैप्टर का कि धीरे धीरे सरकार ने कई तरीके की स्कीम्स लाई ताकि उनको सपोर्ट प्राइस दे सके, उनका एग्रीकल्चर बेहतर कर सके, उनके जो खुद के घर के एनिमल्स हैं, उनके कैटल हैं, उनको अच्छी सर्विसेज प्रोवाइड कर सके, वो बीमार पड़े तो उनको डॉक्टर की सर्विसेज मिल जाए। ठीक है, तो ये सारी चीजों से फार्मर को हम और अच्छी लाइफ दे सकते हैं और इंडियन एग्रीकल्चर को हम इंप्रूव कर सकते हैं। तो दिस कंप्लीट्स आवर चैप्टर।